नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमित चौधरी और Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, दुनिया में कई ऐसे बड़े कॉन्करर हुए हैं जो किसी देश के लिए हीरो हो सकते हैं और किसी के लिए विलेन हो सकते हैं। हीरो और विलेन ये दोनों बड़ी सापेक्षिक चीज़ें हैं। जैसे कि अलेक्जेंडर, जिसको western world Alexander the great के नाम से जानता है, भारत में हम उसे सिकंदर के नाम से जानते हैं, वो व्यक्ति ग्रीक लोगों के लिए एक हीरो था। लेकिन हम बात करें पर्शिया की चाहे भारत की, तो उनके लिए वो एक आक्रांता था जिसने उनकी सरजमी के ऊपर आक्रमण किया। साइरस द ग्रेट, जिसको पर्शिया का एक महान राजा माना जाता है, पर्शियन लोगों के लिए वो एक हीरो हो सकता है, लेकिन जिन देशों के ऊपर उसने आक्रमण किया उनके लिए वो एक विलन था। चंगेज़ खान मंगोल का एक बहुत ही खतरनाक कॉन्करर, जिसको इतिहास का सबसे बड़ा कॉन्करर माना जाता है, वो मंगोलियन लोगों के लिए एक हीरो हो सकता है, लेकिन बाकी दुनिया जिसके ऊपर अपना कहर उसने बरसाया उनके लिए वो हमेशा एक विलन रहेगा। भारत में भी कई ऐसे राजा हुए हैं जिनकी महानता के ऊपर सवाल पैदा होते हैं। जैसे अकबर की बात आती है तो अकबर को कहा जाता है कि अकबर एक महान राजा था, लेकिन अकबर की महानता के ऊपर सवाल तब पैदा होते हैं जब मेवाड़ के ऊपर उसने कत्ले-आम मचवाया और तीस हज़ार लोगों को, जो कि निर्दोष लोग थे, उनके ऊपर उसने कत्ले-आम का आदेश दे दिया। तो अकबर की महानता थी या नहीं थी, उसके ऊपर सवाल उठते हैं। वो एक बहुत ही अच्छा प्रशासक था, उसने बहुत ही अच्छी अच्छी नीतियाँ बनाई, लेकिन इससे वो एक महान राजा नहीं हो जाता। उसी तरीके से सम्राट अशोक, जिसको अशोक महान के नाम से हम जानते हैं, वो भी अगर कलिंग के युद्ध से पहले की बात कर लें, कलिंग के कैंपेन की बात कर लें, तो उसके बाद उसका जो चरित्र है वो बदला था। उससे पहले उसे छंद अशोक कहा जाता था, एक ऐसा अशोक जो कि एक बहुत ही ज़्यादा क्रूर था। तो बहुत से ऐसे राजा हुए हैं जिनके बारे में ये सवाल उठते हैं कि वो एक अच्छा राजा था या नहीं था, उसने किस तरह से प्रशासन किया, कितने लोगों को उसने प्रोसिक्यूट किया, इस तरीके की बातें होती हैं। एक ऐसे ही व्यक्ति की बात आज हम करने वाले हैं, इसका नाम है Taimur lang. भारत में इसको Taimur lang कहा जाता है, वेस्टर्न वर्ल्ड में इसको Taimur लेम कहा जाता है। ये वो व्यक्ति था जिसको कोई महान नहीं कह सकता और कोई इसे अपना हीरो नहीं कह सकता। हालांकि उज्बेकिस्तान से ये बिलोंग करता था और उज्बेकिस्तान के कुछ लोग इसे अभी भी महान समझते हैं और मानते हैं कि ये हमारे देश का एक ऐसा राजा था जिसने हमारी बाउंड्रीज़ को बहुत एक्सटेंड तक फैलाया। लेकिन क्या एक ऐसा व्यक्ति जिसने दुनिया भर में दो करोड़ लोगों की हत्या करी, लगभग ये एस्टिमेट है कि एक करोड़ सत्तर लाख से दो करोड़ लोगों के बीच में इसने हत्या करी है, जो कि उस समय की दुनिया की कुल आबादी का लगभग पाँच प्रतिशत हिस्सा थी। और इसने कोई अच्छा प्रशासन भी नहीं किया, न अपने लोगों की परवाह करी न दूसरे लोगों की परवाह करी, सिर्फ अपनी हुकूमत को और अपनी कॉन्कररनेस को आगे बढ़ाने के लिए इसने इतने लोगों का कत्लेआम करवा दिया। तो ये व्यक्ति जो था ये कौन था, इसने भारत के ऊपर भी आक्रमण किया और Delhi में भी इसने कत्लेआम मचवाए, इसकी बात हम इस वीडियो में करेंगे। और इसकी जो दहशतगर्दी है और इसकी जो वहशीपन है उसका मैं एक नमूना आपको दिखाता हूँ।
ईरान का अशफा, अशफाहान शहर, ये अशफाहान शहर ईरान में आज के समय यहाँ पे पड़ता है। इस शहर के ऊपर इसने एक बार आक्रमण किया था और आक्रमण का बाद इसने लगभग दो लाख लोगों को इस कदर मरवाया, निर्दोष छोटे बच्चे, बूढ़े, औरतें, सब लोगों को इस तरह से मरवाया। और उसके बाद उनके जो हेड हैं, उनके जो स्कल्स हैं, उसके टावर बनवा दिए, पिरामिड बनवा दिए। और इस तरीके के पिरामिड जो आपको दिख रहा है, कितना खौफ देने वाला ये मंजर है, इस तरीके के लगभग अट्ठाईस टावर इसने यहाँ पे बनवा दिए थे। तो इस तरीके का क्रूर व्यक्ति था ये और इस तरीके का वहशी दरिंदा था ये, मैं आपको कह सकता हूँ। तो इसकी जो दहशत है उसकी हम कहानी देखेंगे, किस तरह से ये पावर में आया, किस तरह से इसने मिलिट्री कैंपेन्स किए, कहाँ पे पैदा हुआ और भारत पे इसका आक्रमण हुआ, उसकी भी हम बात करेंगे। बात करते हैं Taimur lang की। मैंने जैसा कि आपको बताया कि हिस्टोरियंस और स्कॉलर्स एक एस्टिमेट देते हैं कि लगभग एक करोड़ सत्तर लाख से लेकर दो करोड़ लोगों के बीच में इसने हत्या करी, जो कि उस समय की आबादी का लगभग पाँच प्रतिशत था। पूरी दुनिया की पाँच प्रतिशत आबादी इस व्यक्ति ने ख़त्म करवा दी। इस तरीके का ये व्यक्ति था। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि Success Plus Academy का अभी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जो है यूट्यूब के अलावा एप्लीकेशन आ गया है और इसका वेब पोर्टल भी आ गया है। तो यहाँ से आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके काफ़ी कंटेंट को एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पे आपको फ्री कंटेंट भी मिलेगा। अगर आप स्टडी मटेरियल में यहाँ पे जाते हैं तो आपको वेरियस वीडियोज़ की पीडीएफ मिलेंगी जहाँ से आप नोट नोट्स को एक्सेस कर सकते हैं और बहुत सारी प्लेलिस्ट भी मिलेंगी जहाँ पे आप वीडियोज़ भी देख सकते हैं। साथ ही अगर आप किसी competition exam की तैयारी कर रहे हैं तो इसके लिए भी हम बहुत सारे कोर्सेज यहाँ पे ला रहे हैं। अभी रिसेंटली दो कोर्स यहाँ पे पब्लिश हुए हैं। वर्ल्ड हिस्ट्री का कोर्स है जो आपको सिर्फ चार सौ रुपये में मिल रहा है, और जो हमारी मॉडर्न हिस्ट्री है इंडिया की, उसकी जो एक फेमस बुक है a brief history of modern India, Spectrum की ये बुक है, राजीव अहीर जी ने जो लिखी है, इसके भी मैं वीडियो लेक्चर यहाँ पे आपको प्रोवाइड करूँगा। ना केवल वीडियो लेक्चर लेकिन इनकी पीडीएफ और इनसे रिलेटेड जो टेस्ट हैं वो भी आपको यहाँ पे सिस्टमेटिक ढंग से मिलेंगे, जिससे आपकी जो तैयारी है वो बहुत ही बेहतर ढंग से और सिस्टमेटिक तरीके से हो सके। तो चलिए जानते हैं Taimur lang के बारे में। Taimur lang जिसका रेन ऑफ टेरर, जिसका आतंक का जो एक युग था, उसके बारे में बात करते हैं। तो ये व्यक्ति जो है तेरह सौ छत्तीस में पैदा होता है, चौदह सौ पाँच में मर जाता है। उसके बीच में इसने काफ़ी सारे इन्वेजन किए और ये तुर्को मंगोल कॉन्करर था, यानी तुर्किश रीजन से था और मंगोलियन वंश से आता था। काफ़ी सारी ट्राइब्स जो थी वहाँ से आता था और इसने ट्यूमोरॉइड, तैमुरॉइड अंपायर की स्थापना करी पर्शिया और सेंट्रल एशिया में। ये तैमुरॉइड का अंपायर है जो कि Taimur lang ने ही स्थापित किया था। इसमें आपको बहुत बड़ा साम्राज्य देखेगा। इसकी शुरुआत होती है यहाँ से समरकांद से, जो कि उज्बेकिस्तान का हिस्सा है। उसके बाद ओराल सीन से लेके कैस्पियन सी, ब्लैक सी तक इसका साम्राज्य फैला हुआ था। इधर पर्शियन गल्फ तक फैला हुआ था। और भारत में भी इसने आक्रमण किया था जब तेरह सौ अठानवे में, जब भारत में Delhi सल्तनत का रूल हुआ करता था, तो Delhi तक को इसने अपने कंट्रोल में ले लिया था एक बार के लिए। तो बगदाद, इस्फाहान और ये जो कई सारे मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, यहाँ पे भी इसने आक्रमण किए।
अब बात करते हैं क्या करता था, कैसे करता था और कितना बड़ा साम्राज्य था, कई सारी चीज़ें हैं इसके बारे में जानने के लिए। तो ये व्यक्ति जो है 8 अप्रैल 1336 को पैदा होता है। एक केश नाम की सिटी है जो कि लगभग उस समय ये जो समरकांद है इसके लगभग 50 माइल की डिस्टेंस पे थी साउथ में, और उस समय समरकांद जो है ट्रांस ओक्शियाना का हिस्सा हुआ करता था। अब उज्बेकिस्तान इसको बोलने लग गए, लेकिन पहले ट्रांस ओक्शियाना बोलते थे इसको। इसके पिता का नाम था ताराघई बहादुर और इसकी मदर का नाम था तैगिना बेगम। और इसके पिता जो थे वो एक लॉयल थे, रॉयल थे, मतलब एक कबीले के चीफ थे, और वो जो ट्राइब थी, जो कबीला था, उसका नाम था बारलस ट्राइब। बारलस ट्राइब से बिलोंग करता था। और ये मंगोलियंस और तुर्किश एंसेस्ट्री का मिक्सचर था बेसिकली। और आपको पता है कि भारत में आगे चल के मुगलों ने एक लंबे समय तक रूल किया है। मुगलों को आप सभी जानते हैं भारत के इतिहास में। तो बाबर जो आया था वो भी इसका वंशज था। बाबर के अगर बात करें तो बाबर की जो मदर थी और फादर था, तो मदर जो थी वो तो आती थी चंगेज़ खान की डायनेस्टी से, और जो फादर जो थे वो आते थे इसी तैमूर की वंश से। तो तैमूर और चंगेज़ खान दोनों के वंश से आगे चल के मुगल जो हैं वो आते हैं, और वो भारत में आगे चल के 1526 में पानीपत की पहली लड़ाई के दौरान आगे चल के भारत में मुगल सत्ता की नींव रखते हैं। ये चीज़ होती है। अब बात आती है कि ये नोमेडिक एंसेस्टर थे इनके। नोमेडिक यानी कि जो घुमक्कड़ प्रजातियां होती हैं, जो ट्राइबल्स होती हैं, जो एक जगह से दूसरी जगह जा जाके कहीं एक जगह सेटल डाउन नहीं होती, लेकिन ये बारलस ट्राइब जो थी वो एग्रीकल्चर और ट्रेड करने लग गई थी, तो ये सेटल्ड हो गई थी। इन्होंने अपना जो तरीका है जीवन जीने का वो बदल लिया था। इवन दो अभी आते आते मंगोलियंस ने भी अपना तरीका बदल लिया था जीने का, रहने का, उसकी भी हम आगे बात करेंगे। मैंने आपको वैसे बताया है जब चंगेज़ खान की बायोग्राफी मैं आपको बता रहा था, वो चंगेज़ खान जो दुनिया का सबसे बड़ा कॉन्करर माना जाता है, उसकी बायोग्राफी मैंने कवर कराई है, वो भी आप जाके प्ले लिस्ट में देख सकते हैं। तैमूर का मतलब क्या होता है? तैमूर का मतलब होता है आयरन। तैमूर मतलब फौलादी, फौलाद से जो बना है तुर्किश भाषा में इसका मतलब होता है तैमूर। और तैमूर लेम इसका नाम क्यों पड़ा? तैमूर लेन मतलब वो व्यक्ति जो लेम हो गया है, जिसको कुछ नुकसान हो गया है, बॉडी पार्ट जिसका कुछ मिसिंग है या फिर अपंग हो गया है, तो इसको तैमूर लेम कहा जाने लग गया। और तैमूर लेम जो है ये शब्द बना था तिमुर ए लैंग से। ये एक तुर्किश वर्ड है, इसका मतलब होता है तैमूर जो कि किसी हाथ उसका कुछ डैमेज है। भारत में इसको तैमूर लैंग कहा जाता है, और लैंग मतलब लंगड़ा, उसी से बना है लैंग। और लंगड़ा इसलिए क्योंकि एक बार एक एरो इसके पैर में लग गया था, दाहिने पैर में लग गया था, उसके बाद ये लंगड़ा हो गया था, इसीलिए इसको तैमूर लैंग कहा जाता है। ये बात है। उसके बाद बात आती है कि पावर में कैसे आया, सत्ता में कैसे आया। एक ट्राइब में था, इसके पापा जो हैं वो एक ट्राइब के लीडर थे, लेकिन इतना बड़ा साम्राज्य इसके हिस्से में कैसे आया उसकी बात करते हैं। तो दोस्तों मैंने आपको जब बताया था चंगेज़ खान के बारे में और चंगेज़ खान के साम्राज्य की बात मैंने करी थी, तो चंगेज़ खान का बहुत बड़ा साम्राज्य था जो कि उसके चार बेटों में आगे चल के बांट लिया गया था। वो मैप मेरे को मिल नहीं रहा है, अब मिल गया फाइनली। तो चंगेज़ खान का ये साम्राज्य था, इसमें चार बेटे थे उनके, उन चार बेटों ने बांट लिया था। यहाँ पे खानेट ऑफ ग्रेट खान्स थे, इसके तीसरे नंबर के बेटे को ये मिला, खानेट ऑफ गोल्ड हार्ब ये मिल गया, और चगताई खांगनेट जो है, चगताई जो इसका बेटा था, सबसे बड़ा बेटा उसके पास था। तो अलग-अलग साम्राज्य थे और चंगेज़ खान का बहुत बड़ा साम्राज्य था। ये जो आपको दिख रहा है ना इतना बड़ा साम्राज्य, ये चंगेज़ खान के और उसके वंशजों ने इसको बनाया था। चार उसके बेटे थे। तो ये जो चगताई खानेट थी, चगताई जो डायनेस्टी थी रूल कर रही थी आगे चल के, मंगोलियन थे ये लोग। यहाँ पे समरकांद में, यहाँ पे इसका जन्म होता है समरकांद के पास, और समरकांद के पास जन्म होने के बाद यहाँ पे बहुत सारी ट्राइब्स हैं और वो ट्राइब्स जो हैं वो अपने अपने कबीले पर रूल कर रही हैं, हुकूमत कर रही हैं एक तरह से। और चगताई जो हैं उनके सुपीरियर हैं, वो ऊपर उनको एक तरह से कमांड करते हैं, उनको एक तरह से उनकी लीडरशिप में ये लोग काम कर रहे हैं। चगताई लोग जो थे पहले के मंगोलियन क्या थे, नोमेडिक थे, एक जगह से दूसरी जगह घूमते फिरते रहते थे, लड़ाइयाँ लड़ते रहते थे। लेकिन चगताई अब क्या करते थे, घुमक्कड़ नहीं रहे, अब इन्होंने अर्बन लाइफ को, स्टाइल को फॉलो करना शुरू कर दिया। लेकिन बाद में जो चगताई हैं वो धीरे धीरे कमज़ोर पड़ गए, और कमज़ोर पड़ गए तो इसका फ़ायदा किसने उठाया, तैमूर ने। तैमूर ने कैसे फ़ायदा उठाया इसकी हम बात कर लेते हैं। तैमूर ने इसका फ़ायदा ऐसे उठाया कि सबसे पहले तो ये चगताई डायनेस्टी जो काम कर रही थी यहाँ, चगताई जो मंगोलियंस थे उनकी अंडर काम किया करता था, एक योद्धा की तरह, एक उनके ट्रूप्स का लीडर था। और आने वाले समय में जब इसकी मिलिट्री जो स्ट्रेटजीज हैं और इसके मिलिट्री स्किल्स थे उनकी वजह से इसको हेड बना दिया गया एक फोर्स का, जिसमें एक हज़ार घुड़सवार सैनिक थे। उसके बाद खोरासन का एक कैंपेन होता है चगताइज के टाइम पे, उस इन्वेजन में ये भागीदारी निभाता है और लीडरशिप करता है, जिसमें ये जीत जाता है। इसके बाद इसका रुतबा बढ़ जाता है और इसको इसको मिलिट्री में ज़्यादा सक्सेस मिलने के लिए इसको प्रमोट कर दिया जाता है और इसके पिता की मृत्यु के बाद बालस बारलस जो ट्राइब थी उसका हेड इसको बना दिया जाता है। तो यहाँ से इसका पावर जो है उसमें आने का सेशन शुरू हो जाता है। ट्रांस ओक्शियाना में पॉलिटिकल सिचुएशन क्या थी वो मैं आपको थोड़ी बता चुका हूँ कि चगताई मंगोल्स जो है वो यहाँ पे रूल कर रहे थे। चगताइज ने अपनी जो लाइफ स्टाइल है उसको बदल दिया था। चंगेज़ खान के दौर में ये लोग नोमेडिक हुआ करते थे, मोबाइल वे में घूमते थे, एक जगह से दूसरी जगह पे शिफ्ट होते रहते थे। लेकिन बाद में इन्होंने अर्बन लाइफ जीना शुरू कर दिया। अर्बन लाइफ जीना शुरू कर दिया तो इन्होंने अपनी जनता के ऊपर काफ़ी टैक्सेशन लगाना शुरू कर दिया। काफ़ी टैक्स लगाई तो जनता इससे ज़्यादा थोड़ी नाराज़ थी। नाराज़ होने का फ़ायदा जो है इसके आसपास के जो मिलिट्री लीडर्स हैं उन्होंने उठाया और लोकल जो लोग हैं वो अपने अपने लीडर्स को फॉलो करने लग गए। तेरह सौ सैंतालीस आते आते एक लोकल लीडर था, एक ट्राइबल लीडर था कजगान। कजगान भी हालांकि मंगोलियन ही था। इसने पावर को सत्ता से पावर में ये आ गया, चगताई रूलर्स को इसने हटा के खुद ये रूलर बन गया। लेकिन उसके बाद कजगान का भी असैसिनेशन हो जाता है, इसको भी मार दिया जाता है। अब इसकी डेथ के बाद जो हैं कई सारे वॉरलॉर्ड्स जो होते हैं इस रीजन के, जो छोटे मोटे कबीलों के उस समय लीडर थे, वो अब सत्ता में आने लग गए और उनकी पावर जो है वो बढ़ने लग गई। उनमें से ही एक था तैमूर। तैमूर जो है चगताई खान्स के अंडर काम करता था, लेकिन धीरे धीरे करके इसकी जो पावर है, इसका जो रुतबा है वो बढ़ने लग गया और इसकी पोजीशन भी धीरे धीरे करके बढ़ने लग गई और धीरे धीरे करके चगताई जो लोग हैं वो इसके पपेट बन गए और ये सुपीरियर हो गया। सुपीरियर होने के बाद इसने कजगान जो था, कजगान जो एक मंगोलियन था, उसकी कजगान जो था अमीर, उसकी जिसका नाम था अमीर हुसैन, कजगान का ही ग्रैंडसन था ये, कजगान का ग्रैंडसन अमीर हुसैन, उसकी बहन के साथ शादी कर ली। उसकी बहन का नाम था अलजाई तुर्कनामा। अलजाई तुर्कनामा के साथ शादी कर ली, जिससे क्या होता है कि मंगोलियंस के साथ डायरेक्टली इसके संबंध हो गए, वैवाहिक संबंध इसने स्थापित कर लिया। अब क्या होता है, आगे चल के तैमूर को काफ़ी फॉलोअर्स भी मिलते हैं। एक तो बाल्क्स, उसके आसपास के मर्चेंट्स, उसके अलावा ट्राइब्समैन, मुस्लिम क्लर्जी और कई लोग इसके साथ आने लग जाते हैं। उसका कारण ये होता है कि तैमूर जो है इनको प्रोटेक्ट करता है दूसरे लुटेरों से और दूसरे ट्राइबल जो वॉरलॉर्ड्स हैं उनसे। तो ये लोग इसके समर्थन में आ जाते हैं, इसके साथ एक तरह से गठजोड़ बना लेते हैं। धीरे धीरे करके ये लोग धीरे धीरे जब फॉलोअर्स बढ़ने लगते हैं तो तैमूर की पावर ऑटोमेटिकली बढ़ने लगती है। तेरह आते आते तैमूर ने क्या किया था, आसपास के बाकी जो वॉरलॉर्ड्स हैं उनको हरा हरा के अपनी सत्ता को काबिज कर लिया था। और हुसैन जो है और तैमूर ये दोनों लोग मिलके क्या करते हैं, इस पूरे रीजन को अपने कंट्रोल में ले लेते हैं। और उस समय इलियास खोज नाम का एक व्यक्ति होता है जो तुगलक तैमूर, एक और तैमूर होता है, तुगलक तैमूर इसका नाम है, ये सत्ता में आ गया था और ये ताकतवर बन गया था चगताई डायनेस्टी के कमजोर होने के बाद। तो इसको भी हरा देते हैं, इसके बेटे को हराने के बाद फाइनली तेरह सौ छियासठ में सभी रीजन के वॉरलॉर्ड्स को हरा के ये दोनों जो हैं तैमूर और इसका साला हुसैन, ये दोनों जो हैं पूरे ट्रांस ओक्शियाना के ऊपर कंट्रोल कर लेते हैं। तो ट्रांस ओक्शियाना हो चुका है इनका। अब उसके बाद क्या होता है, हुसैन के साथ भी इसकी ज़्यादा बनती नहीं है। हुसैन के साथ इसके रिश्ते ठीक थे जब तक इसकी वाइफ जिंदा थी, लेकिन इसकी वाइफ जो है वो तेरह सौ सत्तर में उसकी मृत्यु हो जाती है। उसके बाद हुसैन के साथ इसका कोई रिश्ता होता रहता नहीं है। हुसैन की ये एक बार घेर के हत्या कर देता है। अब तैमूर जो है वो पूरे रीजन में, पूरे ट्रांस ओक्शियाना रीजन में अकेला सोवरन रूलर बन चुका है। अब बात ये आती है कि चंगेज़ खान के जितने भी वंशज थे वो खान की उपाधि लेते थे। हालांकि चंगेज़ खान एक मुस्लिम नहीं था, चंगेज़ खान टेंगरिज्म रिलीजन को फॉलो करता था, लेकिन डायरेक्टली क्योंकि तैमूर जो है वो चंगेज़ खान का वंशज नहीं था तो उसने खान की उपाधि ना लेके अमीर की उपाधि ली। और अमीर का मतलब होता है इस लैंग्वेज में जो टर्किश लैंग्वेज है उसमें प्रिंस, प्रिंस की अमीर की इसने उपाधि ले ली। आगे चल के अमीर की उपाधि आप जानते हैं कि अफगानिस्तान में भी लोग जो हैं लेते थे रूलर्स, वही अमीर की उपाधि इसने ले ली। अब इसका मकसद ये था कि ना केवल ट्रांस ऑक्सियाना बल्कि इसे पूरी दुनिया को फतेह करना था। इसके बड़े एम्बिशंस थे और ये चंगेज़ खान को अपना हीरो मानता था। और चंगेज़ खान के जैसा इसकी लाइफ में काफ़ी सारे वैसे इवेंट भी हुए हैं, जैसे चंगेज़ खान की मदर को किसी ने, ए, उसके पिता को जहर दे दिया था, चंगेज़ खान की वाइफ को किसी ने एक दूसरी ट्राइब ने, एनिमी ट्राइब ने कैप्चर कर लिया था, एक तरह से उसका हरण कर लिया था। उसी तरीके से तैमूर की लाइफ में भी एक इवेंट होता है कि उसकी मदर को भी किसी ने, जो दूसरी ट्राइब थी उन लोगों ने एक तरह से बंदी बना लिया था। तो उससे काफ़ी इंस्पायर्ड था। जैसे चंगेज़ खान ने बदला लिया था अपनी वाइफ को हरण करने का, वैसा इसने लिया, सभी लोगों को मार दिया। चंगेज़ खान को काफ़ी फॉलो करता था, आगे चल के चंगेज़ खान की तरह पूरी दुनिया पे अपनी सत्ता कायम करना चाहता था और उससे भी एक स्टेप आगे जाना चाहता था कि ब्रूटैलिटी में तो मैं चंगेज़ खान को भी पार कर दूंगा। तो इस तरीके की चीज़ें इसके मन में थी। तो उसके बाद इसको, क्योंकि अब इसके पास पूरी पावर आ चुकी थी, एक मंगोलियन साम्राज्य, चगताई साम्राज्य इसके अंडर आ चुका था, जो कि अपने आप में एक बड़ा साम्राज्य था, कंट्रोल था, बड़ी आर्मी इसको मिल गई थी। तो अब ये पूरे रीजन को कंट्रोल करना चाहता था और चाहता था कि ना केवल इस, इस क्षेत्र में बल्कि पूरे के पूरे ये जितना भी बड़ा साम्राज्य है इस पूरे के ऊपर ये इसका कंट्रोल हो। स्पेशली ये चाहता था पहले इस क्षेत्र को अपने कंट्रोल में ले, उसके बाद ये वेस्ट की तरफ ये जो खानेट ऑफ गोल्ड हार्ड है इसको भी अपने कंट्रोल में ले, उसके बाद ये चाहता था कि यहाँ पे मिंग डायनेस्टी जो आ चुकी थी चाइना की उसको भी अपने कंट्रोल में ले। तो कई सारी चीज़ें इसके दिमाग में चल रही थी और भारत की तरफ भी इसका इन्वेजन का मकसद था। तो काफ़ी बड़े गोल के साथ चंगेज़ खान तैयार था अब अपनी आर्मी को लेके, और आर्मी के कैंपेन शुरू होते हैं सबसे पहले कहाँ पे, ये जो गोल्डन हॉर्बे वाला जो क्षेत्र है यहाँ पे इसने लड़ाई करनी शुरू की। आने वाले 35 साल तक इसने कंप्लीटली सिर्फ लड़ाइयाँ करी हैं, अपने राज्य विस्तार के अलावा इसने कुछ नहीं सोचा कि राज्य की जितना राज्य इसने जीता है उसका इसको क्या करना है, कुछ नहीं पता था, बस पागलपन की तरह एक साम्राज्य विस्तार कर रहा था। उसके बाद एक मंगोलियन रूलर होता है जो चंगेज़ खान के ही डिसेंडेंट्स में से होता है, जिसका नाम होता है टोकलियामिश। टोकलियामिश जो है ये पहले के समय इसके साथ रहा करता था, ये तैमूर के साथ रहता था, लेकिन बाद में ये गोल्डन हॉर्ड और किपचक जो रीजन है, ईस्टर्न किपचक रीजन, उसका ये रूलर बन जाता है। लेकिन उसके बाद ये चाहता है कि तैमूर से कुछ क्षेत्र जो है इसके कंट्रोल में आ जाए, और वो क्षेत्र है ख्वारज़मी वाला क्षेत्र और अजरबैजान। इस क्षेत्र को अपने कंट्रोल में लेना चाहता था, इसीलिए इन दोनों के बीच में एक फाइट चल रही थी। लेकिन इसके बावजूद भी तैमूर ने तोकलियामिश को रशिया के इन्वेजन में मदद करी। ये मदद करी इसने 1380 में। इसको पता था कि आगे चल के मैं जितना भी क्षेत्र इस टोकलियामिश के पास होगा वो मैं खुद जीत लूँगा, तो एक बार इसके साथ मिलके इसने रशिया पे अटैक किया। रशिया मतलब साउदर्न रशिया और वेस्टर्न रशिया है, वहाँ पे इसने अटैक किए।
उसके बाद बात आती है कि आने वाले समय में इसने हेरात के ऊपर आक्रमण किया। हेरात आज के समय अफगानिस्तान का हिस्सा है। तेरह सौ तिरासी में हेरात को इसने कम, अपने कंट्रोल में ले लिया और अब इसके लिए रास्ता खुल गया था कि पर्शिया के ऊपर हमें नेक्स्ट आक्रमण करना है। अब पर्शिया में क्या चल रहा था, अबू सईद नाम का एक रूलर था पहले जो ताकतवर हुआ करता था। उसकी डेथ के बाद रशिया, ये जो पर्शिया था आज के समय हम जिसे ईरान कहते हैं, ये कमज़ोर हो गया और धीरे धीरे करके ये पर्शिया है कई छोटे छोटे किंगडम्स में बट गया और यहाँ पे एक पावर वैक्यूम आ चुका था। पावर वैक्यूम का फायदा उठाना था। फा-, फायदा उठाने के लिए इसने पर्शिया की तरफ अपने कैंपेन शुरू किए। सबसे पहले तेहरान, जो आज के समय राजधानी है, यहाँ पे इसने आक्रमण किया और तेहरान ने यहाँ पे पूरी तरीके से सरेंडर कर दिया, तो वहाँ के लोगों को मारा नहीं। उसके बाद इसने सोल्टियानिश नाम की एक जगह है तेरह सौ चौरासी में, वहाँ पे इसने सीज किया। उसके बाद खोरासन ने इनके खिलाफ रिवोल्ट कर दिया तैमूर की आर्मी के खिलाफ। तो तैमूर ने अपना अब यहाँ पे वहशी रूप दिखाना शुरू कर दिया, सबको प्रिजनर बना लिया और जिंदा दीवारों के अंदर चुनवा दिया। अब इसने ये सोचा कि अब ना केवल कुछ क्षेत्रों को बल्कि पूरे पर्शिया को अपने कंट्रोल में लेना है और पर्शिया को कंट्रोल में लेने के लिए इस्फहान और शिराज जो दो बड़े शहर थे, साउथ वाले शहर थे ईरान के, इसको अपने कंट्रोल में लेना था। तो ये मैप एक बार देख लीजिए, थोड़ा सा आपको और क्लियर हो जाएगा। यहाँ से इसके कैंपेन शुरू होते हैं, इस क्षेत्र की तरफ कैंपेन करता है और देखिए कहाँ तक, यूरोप तक इसके कैंपेन हुए हैं। यहाँ पे कैंपेन हो रहा है आपको कहाँ तक, यूरोप पे ब्लैक सी के आसपास के रीजन तक कैंपेन किए हैं। उसी दौरान इसने इस्फहान शहर के ऊपर कंट्रोल करने के लिए पहले कैंपेन किए, डमास्कस। देखिए इस कैंपेन को पूरा ध्यान से देख लीजिए, ये वो रीजन है जब तेरह सौ सतासी, तेरह सौ पिचासी के आसपास ये इस रीजन में आ चुका था और पर्शिया की तरफ आक्रमण करने शुरू कर दिए थे। उसके बाद ये आगे भी बढ़ता है चौदह सौ दो के आसपास और भारत की तरफ आता है तेरह सौ अठानवे में। तो अलग-अलग समय पे अलग-अलग जगहों पे इसने आक्रमण किए हैं। तो तेरह सौ पिचासी के आसपास इसने सोचा कि इस्फहान शहर को अपने कंट्रोल में लिया जाए। ये शहर बड़ा पॉपुलर था, इसकी प्रॉस्पेरिटी, इसके पास काफ़ी धन संपदा थी, काफ़ी आर्टिस्ट थे, मतलब वेल मैनेज शहर था ये एक इस्फहान शहर। लेकिन इसके पास मिलिट्री उतनी ताकतवर नहीं थी। इस्फहान शहर के ऊपर आक्रमण जो ही किया तो एक बार के लिए उन लोगों ने आत्मसमर्पण कर दिया और कहा कि ठीक है, हम मान लेते हैं, आपकी अधीनता स्वीकार कर लेंगे। लेकिन उसके बाद तैमूर ने इनके ऊपर बहुत ही ज़्यादा हैवी टैक्सेशन किया, बहुत ज़्यादा इनके ऊपर टैक्स लगाए। टैक्स लगा दिए तो उसकी वजह से जो नाराज़ लोग थे उन्होंने कर दिया एक विद्रोह। और ये जो विद्रोह किया ये इस्फहान शहर के लोगों के लिए बहुत बड़ी मुसीबत साबित हुआ। और तैमूर ने एक आदेश निकाला, कत्ले आम का आदेश निकाला और जहाँ पे लगभग एक लाख से दो लाख लोगों को मरवा दिया, कटवा दिया और अट्ठाईस टावर बनवा दिए, जिसमें हर एक टावर में अट्ठाईस पंद्रह सौ से ज़्यादा सर थे। इस तरीके के पिरामिड बना दिए।
ये जो इसने काम किए, ये जो दहशतगर्दी इसने फैलाई, उससे क्या है, यूरोप तक के जो देश हैं और बड़े-बड़े जो किंगडम हैं वो डर गए कि एक ऐसा मंगोलियन और तुर्किश राजा है जो कि लोगों को बहुत ही बुरी तरीके से मारता है, कहीं पे भी जाता है वहाँ पे वो इतने आम कत्लेआम मचाता है कि उसके साथ हमें कुछ समझौते कर लेने चाहिए। उन्होंने अपनी मिलिट्री की तरफ भी ध्यान दिया। अब ये जो कॉन्क्वेस्ट हुए, इसमें इसने इतनी बुरी तरह से दहशत क्यों मचाई, तो एक हिस्टोरियंस का एक बिलीफ है कि ये एक सिस्टमेटिक तरीके से अपने टेरर को, अपने आतंक को दिखाना चाहता था कि Taimur lang से पंगा लेने का अंजाम क्या होता है, कि एक ही जगह पे इतना बुरी तरह से कत्लेआम मचाओ कि कोई दूसरा विरोध करने की सोचे भी ना, और सोचे तो उसे अंजाम पता हो। तो इस तरीके की चीज़ें इसने करी। और इसके बाद इसके जो मसाकरेज हैं, इसके जो कत्लेआम हैं, उनको देखा जाता है कि कई बार सेलेक्टिव भी देखने को मिलते हैं कि आर्टिस्टिक और एजुकेटेड जो लोग थे उनको इसने छोड़ा भी है। और इसके जो आक्रमण हुए उससे कई लोग प्रभावित हुए। आगे के कॉन्करर नादिर शाह जैसे लोग जो भारत में आया था, नादिर शाह आपको पता होगा जो कोहिनूर डायमंड को भारत के मयूर सिंहासन को उठा के लेके चला गया था, वो नादिर शाह पर्शिया का व्यक्ति था। इसको पर्शिया का ए, क्या बोला जाता है, किस उपाधि से दिया जाता है इसको, तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाया था नादिर शाह के ऊपर। तो ये एक मैं बता देता हूँ, फ्रांस का एक व्यक्ति था जो कि एक बहुत ही फेमस कॉन्करर माना जाता है, उसके नाम पे इसको टाइटल दिया जाता है। अब बात आती है कि आगे चल के इसने कौन-कौन से कॉन्क्वेस्ट किए। इसने एक प्लान बनाया जिसको बोलते हैं फाइव ईयर प्लान कैंपेन थे इसके। पाँच साल में इसको ये प्लान था कि आने वाले समय में मैं कई देशों को जीतूंगा, जिसकी शुरुआत ये करता है कुर्गिस्तान, कुर्दिस्तान से तेरह सौ बानवे में। उसके बाद सिराज जो दूसरा शहर था जो साउदर्न ईरान का, उसके ऊपर ये कंट्रोल करता है और वो इनिशियली जल्दी सरेंडर कर देता है, क्योंकि जो इस्फ़हान शहर में हुआ उसके बाद किसी की हिम्मत नहीं होती कि इसके सामने खड़ा हो और रिबेल कर सके। धीरे धीरे करके जो इस क्षेत्र के बड़े बड़े साम्राज्य हैं, बड़े बड़े जो किंगडम्स हैं, उन्होंने इसके सामने घुटने टेक दिए। उसके बाद इसने गोल्डन हार्ट जो शहर था सराई और के जो कैपिटल थी सराई, इस क्षेत्र को अपने कंट्रोल में ले लिया। और अगला जो इसका टारगेट था वो था भारत। भारत में इसने तेरह सौ अठानवे में अटैक किया और तेरह सौ अठानवे में जब भारत पे इसने आक्रमण किया, क्यों किया, किस तरीके की भारत की स्थिति थी, उसको थोड़ा समझते हैं। तो यहाँ पे ये आया है तेरह सौ अठानवे में, तेरह सौ अठानवे में बात करते हैं तेरह सौ अठानवे में भारत की स्थिति क्या है। भारत की पानीपत की जमीन पे एक और युद्ध होने की कगार पे था। पानीपत की तीन लड़ाइयों को तो आप सब जानते हैं। पानीपत की पहली लड़ाई जब बाबर भारत आया पंद्रह सौ छब्बीस में, पानीपत की दूसरी लड़ाई जब हेमू और अकबर के बीच में लड़ाई लड़ी गई तेरह पंद्रह सौ छप्पन, पानीपत की तीसरी लड़ाई जिसमें मराठों ने मोहम्मद अहमद शाह अब्दाली के साथ लड़ाई लड़ी जो अफगानी था, जिसमें हार हुई। तीनों ही पानीपत की लड़ाइयों में क्या होता है, पहले में बाबर जीतता है, दूसरे में अकबर जीतता है और तीसरे में अफगानी जीतते हैं। तो अब पानीपत में जो लड़ाइयाँ हुई हैं वो भारतीयों के लिए कुछ ज़्यादा बेहतर रही नहीं है, वो बहुत ही गलत तरीके से हमारे पक्ष में रिजल्ट रहा नहीं है कभी भी। तेरह सौ अठानवे में क्या हुआ है बेसिकली, तेरह सौ अठानवे में दिल्ली सल्तनत जो है वो रूल कर रहा था तुगलक वंश का एक राजा, एक सुल्तान जिसका नाम था नासिरुद्दीन महमूद शाह तुगलक। नासिरुद्दीन महमूद शाह तुगलक जो था ये एक बहुत ही वीक रूलर था। तुगलक डायनेस्टी ने भारत के दिल्ली सल्तनत पीरियड में सबसे बड़े साम्राज्य के ऊपर रूल किया है, लेकिन वो बड़े रूलर थे पहले वाले, मोहम्मद शाह तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक और फिरोज शाह तुगलक, वो ताकतवर थे। लेकिन उसके बाद तुगलकों का पतन होना शुरू हो गया और पंद्रह साल में ही पांच रूलर, रूलर बदल गए, पांच क्या उससे भी ज़्यादा रूलर बदल गए थे पंद्रह साल में ही। तो ये नासिरुद्दीन महमूद जो था ये भी कमज़ोर था और भारत में स्पेशली दिल्ली सल्तनत में, दिल्ली के आसपास के रीजन में केओटिक पीरियड चल रहा था। तुगलक डायनेस्टी को लोग ज़्यादा पसंद भी नहीं करते थे। तो तेरह सौ अठानवे में ये जो तैमूर है ये भारत की तरफ आता है। ऑब्वियसली दो कारण होते हैं, एक तो भारत की इस दिल्ली सल्तनत में पॉलिटिकल केओस, कमजोरी, और दूसरा भारत की संपदा, इतना पैसा है भारत के पास। और तीसरा जो एक कारण बताता है वो है कि इस्लाम का प्रचार प्रसार करना है, इस्लाम को डंके की चोट पे बाकी लोगों को मनवाऊंगा मैं, ये इसके खुद के शब्द हैं, आगे मैं आपको बताऊंगा। तो उसके बाद पानीपत में तेरह सौ अठानवे में एक लड़ाई होती है और इस लड़ाई में ऑब्वियसली तैमूर जीत जाता है, महमूद शाह तुगलक हार जाता है। और इस लड़ाई के बाद तैमूर ने एक लाख लोगों को मरवा दिया। आज के समय जो हरियाणा के और पंजाब के आसपास सिरसा वाला जो क्षेत्र है, यहाँ पे कत्ले आम मचवाया इसने, हजारों लोगों की इसने हत्या करवा दी। इसीलिए तैमूर को और तैमूर के इस आक्रमण को भारत के इतिहास में एक काला धब्बा, काला दिन, काला टाइम माना जाता है। इसीलिए दोस्तों आज के समय में भी जब कोई तैमूर नाम किसी अपने बच्चे का रखता है तो उसके ऊपर कई बार विरोध जताना एक ऑब्वियसली एक फीलिंग है और लोग जताएंगे ही। अगर कोई मान लीजिए आज के समय भारत में किसी बड़े फेमस सेलिब्रिटी के बेटे का नाम रावण रख लिया जाए तो लोग विरोध करेंगे, तैमूर रखोगे तो भी रखेंगे, Genghis Khan रखोगे तो भी करेंगे विरोध। तो ये एक बेसिक बात है। इस आदमी ने भारत के अंदर आके इतने कत्लेआम मचाए और इसके, इसके नाम पे किसी ने अगर अपने बेटे का नाम रखा है तो इसीलिए कई बार ये चर्चा में बना रहता है। कौन है तैमूर आप सभी जानते हैं। अब बात आती है हजारों लोगों को मारा किसके नाम पे, इस्लाम के नाम पे, काफिर होने के नाम पे, कहा कि ये लोग जो हैं इस्लाम के खिलाफ हैं, इनको मारो। अब बात आती है कि दिल्ली सल्तनत जो कि एक मुस्लिम रूलर के द्वारा चलाई जा रही सल्तनत थी, तो फिर इसको क्या दिक्कत थी? बेसिकली दिक्कत ये थी, इस्लाम का तो नाम याद करना था इसको, एक तरह से उसको दुष्प्रचार करके और अपने सत्ता को आगे बढ़ाना था, अपना साम्राज्य विस्तार करना था, दिल्ली की संपदा को लूटना था, ये था। इस्लामिक तो यहाँ पे भी रूल कर रहे थे, लेकिन कहा कि वो सच्चे इस्लाम धर्म के लोग नहीं हैं, वो तो इस्लाम का पतन कर रहे हैं, हमें जीतना है जाके। तो ये चीज़ इसने करी और दिल्ली के ऊपर जो इसने हमला किया वो बहुत खतरनाक था। इवन अलेक्जेंडर के समय पे जो आक्रमण हुआ वो भारत के आगे तक नहीं पहुंच पाया, उसने कत्लेआम नहीं किया, वो झेलम नदी के किनारे तक एक युद्ध लड़के उसको वापस जाना पड़ा। बाकी मंगोलियंस ने भी भारत के ऊपर कई बार आक्रमण किए हैं। दिल्ली सल्तनत पीरियड में बारह से ज़्यादा आक्रमण तो अलाउद्दीन खिलजी के समय ही हुए, लेकिन क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी एक ताकतवर और एक स्ट्रेटेजिकली स्ट्रॉन्ग रूलर था तो उसने उन मंगोलियंस को यहाँ पे ज़्यादा डोमिनेट करने नहीं दिया। इसीलिए जो तैमूर का जो इन्वेजन था वो बहुत ताकतवर था, बहुत ब्रूटल था और इससे बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ भारत को और आने वाले लंबे समय तक भारत इससे रिकवर नहीं कर पाया। क्यों किया इसने आक्रमण? मैंने आपको कारण बता दिया है, दो तीन कारण हैं। एक तो दिल्ली सल्तनत का कमज़ोर होना, उसके अलावा उस समय भारत की संपदा। लेकिन इसने अपनी ऑटोबायोग्राफी तुजुक ए तैमूरी में क्या लिखा है, इसने कहा My object in the invasion of Hindustan is to lead the expedition against the infidels to convert them into the true faith of Islam and purify the land itself from the faith infidelity and polytheism. Polytheism कौन सा धर्म था भारत में? हिंदुइज्म, मतलब जहाँ पे बहुत सारे देवी देवताओं की पूजा होती है। तो बेसिकली ये कह रहा है कि मैं हिंदुस्तान के अंदर इसलिए आक्रमण कर रहा था क्योंकि वहाँ पे काफिर थे और मैं चाहता था कि सब इस्लाम को कबूल कर लें, सबको प्योरीफाई करना चाहता था और इसीलिए मैंने इसके ऊपर आक्रमण किया। और उसके बाद तैमूर ने क्या लिखा है, उसने कहा कि ये जो अनहैप्पी सिटी थी, दिल्ली को इसने अनहैप्पी सिटी कहा है, बल्कि इसके आक्रमण से अनहैप्पी सिटी हुई है वो। हालांकि जो तुगलक थे उनकी वजह से अनहैप्पी थी, उसको एक अलग रीज़न है, लेकिन इसने अनहैप्पी कैसे बताया है, अपना प्रोस्पेक्टिव रखा है। इसने कहा है कि जो अनहैप्पी सिटी थी वो अब ब्लड शेड में और रुइंस में और डिस्ट्रक्शन में तब्दील हो चुकी थी, मैंने उसको पूरी तरह से बर्बाद कर दिया। तो ये इस चीज़ को अपनी वाहवाही करना चाहता है। इसमें ये कह रहा है कि इसने बहुत बढ़िया काम किया इसके अकॉर्डिंग, लेकिन इसने क्या किया है, एक कत्लेआम मचाया है, एक वहशी और दरिंदगी दिखाई है आम आदमियों को, नॉर्मल लोगों को मार के। उसके बाद तैमूर ने यहाँ पे कई सैकड़ों बिल्डिंग्स को तोड़ा, टेम्पल्स को तोड़ा, लूटा, वेल्थ को लूटा, बहुत कुछ ऐसा चीज़ें की जो कि बहुत ही ज़्यादा गलत है और डिज़ास्टर साबित हुआ ये, और काफ़ी करोड़ों का ये यहाँ से लूट के चला गया। इसका एक और इफ़ेक्ट क्या होता है कि तुगलक डायनेस्टी का भारत में अंत हो जाता है। तुगलक ख़त्म और तुगलकों की जगह अब भारत में कौन आया, सैयद डायनेस्टी। सैयद डायनेस्टी की नींव जो है चौदह सौ चौदह में रखी गई, चौदह सौ चौदह में। उससे पहले यहाँ पे इन्हीं का रूल था एक तरह से, ये जो तैमूर के जो बाद के गवर्नर थे उन्होंने रूल किया, लेकिन उसके बाद एक सैयद डायनेस्टी आती है। सैयद डायनेस्टी का पहला रूल होता है खिजर खां। खिजर खां वो व्यक्ति था जिसने तैमूर की मदद करी थी भारत को फतेह करने में।
और इसने रूल करना शुरू किया और कहा कि मैं तो तैमूर के बिहाफ पे रूल कर रहा हूँ यहाँ पे और मैं प्रॉफिट मोहम्मद के वंश से आता हूँ। तो इस तरीके की बातें इसने करी जो कि कोई उनका सेंस नहीं निकलता। बेसिकली ये एक धोखेबाज था जिसने भारत को धोखा दे के इसके ऊपर आक्रमण करवाया तैमूर का, और आने वाले समय में ये सैयद डायनेस्टी ने एक सैंतीस साल के पीरियड के लिए रूल किया। हालांकि सैयद डायनेस्टी का भारत के रूल के अंदर दिल्ली सल्तनत में सबसे कम योगदान और सबसे उसको अलग माना जाता है, क्योंकि दिल्ली दिल्ली सल्तनत पीरियड में किस किस ने रूल किया है? गुलाम वंश ने रूल किया है, यानी स्लेव डायनेस्टी जो थी इसी ने रूल किया, उसके बाद खिलजी डायनेस्टी ने रूल किया, फिर तुगलक ने, फिर सैयद ने, उसके बाद लोधी डायनेस्टी ने, और लोधी वंश के समाप्ति के बाद तो भारत में मुगल आ ही गए थे। तो इस तरीके से इसका इफेक्ट हुआ और भारत इसके जो प्रभाव हैं उससे काफ़ी लंबे समय तक उभर नहीं पाया, क्योंकि इस तरीके का खतरनाक आक्रमण तैमूर ने किया था। ये तैमूर का आक्रमण का बाद का तैमूर ने जो साम्राज्य जीता था उसका ये मैप है, ये मैं आपको पहले भी दिखा चुका हूँ। फर्दर इन्वेजन्स की बात करें, तैमूर ने दिल्ली को जीतने के बाद ऑटोमन अंपायर की तरफ रुख किया और वहाँ पे राजा हुआ करता था, जो खलीफ हुआ करता था वो था बाइजेड, बाइजिड फर्स्ट। बाइजिड के ऊपर अटैक किया, बाइजिड को भी इसने हराया। उसके बाद 1400 के आसपास इसने अर्मेनिया के ऊपर और जॉर्जिया के ऊपर आक्रमण किया, जो कि दोनों क्रिश्चियन स्टेट्स थे। क्रिश्चियंस को इसने मारा और लगभग साठ हज़ार लोगों को यहाँ पे बंदी बना लिया और उनको ज़बरदस्ती कई जगहों पे तो ऐसा किया कि इस्लाम कबूल कर लो वरना मार दूंगा, तो कई लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया, कई लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया, बाद में वापस कन्वर्ट करने की कोशिश की तो उनको फिर हत्या कर दी उनकी। तो इस तरीके के काम किए। फिर एल एलेपो, बगदाद, डमास्कस, ये जो शहर हैं आज के समय सीरिया और इराक के, इनके ऊपर इसने कंट्रोल किया। उस समय छोटे छोटे किंगडम थे, इनको अपने कंट्रोल में इसने ले लिया। अब बात आते हैं कि इसके कॉन्क्वेस्ट की वजह से वेस्टर्न वर्ल्ड में भी काफ़ी फियर था और कई यूरोपियन शहर जो थे और यूरोपियन सिटीज़ जो थी वो इसकी तानाशाही और इसके ब्रूटैलिटी से इतने डर गए थे कि फ्रांस, इंग्लैंड, स्पेन, इन सभी देशों ने अपने इन्वॉइस भेजे, अपने एम्बेसडर्स को इसके कोर्ट में भेजा कि सब डिप्लोमेटिक तरीके से सॉर्ट आउट कर लें तो ठीक है, हमें एक लड़ाई नहीं चाहिए। लेकिन तैमूर ने इनके तरफ ज़्यादा रुख किया ही नहीं और अंतिम समय पे अपने आखिरी कैंपेन की तरफ वो बढ़ा, तो उसने चाइना की तरफ रास्ता चुना कि मिंग चाइना की जो डायनेस्टी है उसके ऊपर वो रूल करना, लड़ना चाहता था। मिंग की मैं आपको डायरेक्शन दिखाता हूँ। तो मिंग चाइना की जो साउदर्न चाइना था वहाँ पे उसने रूल किया। यहाँ पे मैप नहीं है लेकिन मैं आपको बताता हूँ, जो साउथ चाइना सी के साथ का जो एरिया है वहाँ पे मिंग डायनेस्टी रूल करती थी, वहाँ पे इसने अटैक करने शुरू कर दिए थे, अटैक करने की कोशिश करी थी दिसंबर 1404 में जब इसने अपना मिलिट्री कैंपेन शुरू किया मिंग डायनेस्टी के खिलाफ, तो उसी दौरान इसने सबसे पहले आगे बढ़ना शुरू किया था। तुरंत ही फरवरी सत्रह चौदह सौ पाँच को जब ये चाइना बॉर्डर की तरफ पहुंच ही जाता था, उससे पहले इसकी एक जगह पे बीमारी की वजह से मृत्यु हो गई। तो यहाँ पे फाइनली इस राक्षस का अंत होता है 1405 में, जिसने इतने लोगों को मारा। उसके बाद उज्बेकिस्तान में इसका मकबरा भी बनाया गया, मकबरा आज भी है। समरकंद में अगर देखें तो इसकी बड़ी मूर्ति लगी हुई है, बड़ा मकबरा है इसका, कई लोग इसको अपना हीरो मानते हैं वहाँ पे।
और इसकी लिगेसी की बात करते हैं तो लिगेसी की बात यह है कि जो ही ये व्यक्ति मरा तो इसका साम्राज्य भी ख़त्म, क्योंकि ये जो साम्राज्य था इसकी नींव किसके ऊपर थी? इसकी नींव दो ही चीज़ें थी कि दुनिया को जीतना है, पावर को एक्वायर करना है, साम्राज्य के अंदर रूल कैसे करना है, साम्राज्य के अंदर एडमिनिस्ट्रेशन कैसे करना है, इसका कोई प्लान था नहीं। Genghis Khan जो कि एक बहुत बड़ा कॉन्करर था, उसने भी कई लोगों को मारा है, हजारों लोग, करोड़ों लोगों को मारा, लेकिन इस व्यक्ति ने कम से कम अपने शासन काल में आसपास के क्षेत्र में एक कुशल प्रशासक के तौर पे तो काम किया, लेकिन इसने तो ये भी नहीं किया तैमूर ने तो। तैमूर के बाद जो इसके वंशज थे उन्होंने भी ढंग से, क्योंकि इसके बाद जैसे कि एक ये वॉरलॉर्ड था तो बाकी लोग वॉरलॉर्ड थे, वो भी सत्ता को पाने के लिए वो लग गए, तो कोई गवर्नमेंटल स्ट्रक्चर नहीं था, सब कुछ डिस्ट्रॉय इसने कर दिया था, डिस्ट्रॉय हो गया। अब बात आती है कि कई मुस्लिम लोग जो, जो सोचते हैं कि इसने इस्लाम के लिए ऐसा किया होगा कि भाई ठीक है, हमारा एक योद्धा था, वो दुनिया भर में गया और उसने इस्लाम को प्रचार प्रसार करने के लिए ऐसा किया, तो ये अपने आप को एक शिया मुस्लिम था, अपने आप को एक बहुत ही गुड बुक में रखना चाहता है, चाहता है कि मैं बहुत अच्छा मुस्लिम हूँ, मैं इस्लाम के प्रचार प्रसार करता हूँ, लेकिन ये भी एक मिथ है। उसने ऐसा कुछ नहीं किया इस्लाम के भले के लिए, उसने कुछ नहीं किया। बेसिकली उसने उन शहरों के ऊपर भी अटैक किया है जो कि इस्लाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण थे और काफ़ी ज्वेल सिटीज़ माने जाते थे, और वहाँ के कई लोगों को स्लॉटर किया है, मारा है, चाहे दमास्कस हो, कीवा हो, बगदाद हो, इन शहरों में जो कि इस्लामिक लर्निंग की एक बहुत बड़ी हब हुआ करते थे, इनको इतना पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय किया कि ये कभी वापस रिकवर नहीं कर पाए। और एंशिएंट एशिया के रूलर जो पहले के समय पे एक लोकल इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करते थे, वो भी इसने तैयार नहीं किया। लोगों को मरवाया, राज्य का विस्तार किया और कत्लेआम मचवाया। उसके अलावा इसने क्या किया, लिगेसी इसकी क्या है, कुछ नहीं है। मैं मिंग चाइना की आपसे बात कर रहा था, ये मैप थोड़ा ले, लेट हो गया, लास्ट में आया। तो ये मिंग चाइना है, साउथ चाइना सी के साथ लगता है। यहाँ पे मिंग डायनेस्टी ने रूल किया था एक लंबे समय तक के, यहाँ पे इसने अटैक करने की कोशिश करी थी, तब ये मारा गया। तो ये था इसका इतिहास। होपफुली आपको चीज़ें क्लियर हुई होंगी, तैमूर कौन था, कहाँ से आया, कितने आक्रमण किए और किस तरीके से दुनिया के ऊपर इसने तबाही मचाई। होपफुली आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आने वाले वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। So thank you so much for watching this video. Have a good day, see you next video.